यूपी और उत्तराखंड की खबरों के लिए ABP Ganga को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
बहुत गंभीर हैं, हमारे मुख्यमंत्री जी स्वयं बहुत गंभीर रहे हैं, हमारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी भी गंभीर रही है, क्योंकि इस प्रकार के उसको एक शब्द भी दिया जाता रहा है love jihad का। और इसके अंदर उत्तर प्रदेश के जब से हमारी सरकार है, अन्य इसमें मामले हमारे सामने आए हैं, उसके वजह कानून व्यवस्था के अंदर भी समस्याएँ पैदा हुई हैं। और देखा जो जाता रहा कि जो महिलाएँ हैं उनके साथ छल करके, उनके साथ कपट करके, उनके बल इस्तेमाल करते हुए, प्रलोभन देते हुए उनका एक धर्म परिवर्तन किया जाता है। कितने केसेस हैं कि उनका नाम हिंदू है, शादी हो गई, शादी के तीन महीने बाद पता चलता है कि वो इस्लाम धर्म में उनको कन्वर्ट कर रहा करा जा रहा है। तो ये सब चीज़ें आई हैं, तो इसलिए कानून होना चाहिए। कोर्ट ने भी कहा है, अन्य कोर्ट भी बोल चुके हैं। तो उसके लिए आज हम लोग एक अध्यादेश लेकर आए हैं और इससे जो कानून है उसको ताकत भी मिलेगी और इस प्रकार के जो छल कपट करते हुए, बल का इस्तेमाल करते हुए, प्रलोभन देते हुए जो लोग धर्म परिवर्तन करवा करते हैं उनके ऊपर भी कठोर कार्रवाई होगी। नहीं, इसमें है, एकदम है, इसमें प्रावधान है, इसके अंदर दोनों प्रावधान है। एक तो इसके अंदर जो लोग करेंगे उनके ऊपर तीन कैटेगरीज हैं, जिसमें एक साल से लेके तीन साल है, फिर दस, तीन साल से दस साल की भी कैटेगरीज हैं, जिसमें कहीं सामूहिक करते हैं उनके लिए भी तीन साल से दस साल है। उसके अंदर धनराशि भी है, पंद्रह हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार का है। और साथ ही साथ जो महिला होती है उनको भी तो एक तकलीफ होती है, तो उनको भी सहायता मिलनी चाहिए। तो उस सहायता के लिए भी पाँच लाख का प्रावधान रखा गया है। कोई एक जायज तरीके से भी करना चाहता है तो उसके लिए भी प्रावधान रखा गया है कि आप जिला मजिस्ट्रेट के सामने एक अर्जी देंगे, अर्जी देने के बाद आपको दो महीने के अंदर आपको उसकी एक प्रकार से एनओसी दी जाएगी और फिर आप शादी करके तुरंत कहीं आप धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं। मगर आप धर्म परिवर्तन नहीं करना चाहते और शादी करना चाहते तो उसकी तो इजाजत है ही है, कानूनी इजाजत है, संवैधानिक इजाजत है। मगर वो करना चाहते हैं तो आप एक अर्जी देंगे तो उसमें भी इजाजत मिलती है।